हेलो साथियों, बहुत बहुत welcome है आपका एक और नई वीडियो में। छात्रों की डिमांड पर मैं लेकर आया हूं भिन्न का LCM निकालना। देखो LCM HCF तो आप जानते होंगे, लेकिन अगर कोई FRACTION है उसका LCM HCF करना है तो कैसे करते हैं वही मैं सिखाने वाला हूं। जैसा कि आपको पता है वन वीडियो वन टॉपिक ये सीरीज चल रही है। आपको अभी तक चार वीडियो मिल चुके हैं और ये चार टॉपिक हैं ब्लैक वाले। पांचवें में बहुत से बच्चों ने डिमांड किया था, लगभग 1025 बच्चों की डिमांड पर मैं ये ला रहा हूं। कितना? LCM OF FRACTION, ठीक है। बाकी उसके आगे हमारी सीरीज ऐसे चलती रहेगी। आप कमेंट में बताना अगला किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो, ठीक है। जिस पे ज्यादा आएंगे कमेंट्स उस पे मैं वीडियो बताऊंगा, मतलब दूंगा, ठीक है। चलो, बहुत इजी होता है, बहुत ही इजी। इसमें क्या करना हमें LCM ना, तो ये फार्मूला याद रखना, इसका जो भी करना है LCM या HCF, ठीक है, वो ऊपर रहेगा। ऊपर का मतलब ऐसे अंश का LCM और हर का HCF, ये दोनों एक साथ चलते हैं। अगर हमें LCM निकालना है तो हम अंश का LCM निकालेंगे, मतलब पूरे भिन्न का अगर हमें LCM निकालना है तो हम हर अंश का LCM निकालेंगे। अगर यहाँ HCF होता तो ऊपर HCF होता, नीचे LCM होता, बस इतने कहानी और कुछ नहीं, ठीक है। तो अब क्या होगा भैया, इसको हल करोगे आप बहुत ही प्यार से एकदम अच्छे से, तो आपको मिलेगा क्या, छह और पांच का LCM, छह और पांच का LCM. आपको पता है छह और पांच में आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अगर इसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो प्यारे बच्चों क्या होगा फिर, क्या होगा, इफ कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो इसमें क्या होगा कि इनका मल्टीपल ही इनका LCM होता है। अब LCM HCF आपको आता है, नहीं आता तो मुझे बताना, उसका अलग वीडियो दे दूंगा, ठीक है। तो पांच व छह का LCM निकालोगे तो आएगा तीस। लिख दूं क्या मैं, लिखो पांच व छह का LCM नीचे पांच व दस का HCF। बस इतना ही करना था और कुछ नहीं करना है, ठीक है भैया। बढ़िया मस्त जबरदस्त। चलो तो इनका LCM हो जाएगा तीस, इसका HCF हो जाएगा पांच, बस यही हो जाएगा। इनको हल कर लो, पांच अंक तीस बराबर छह बटा एक, या फिर आप सिर्फ और सिर्फ छह बोल सकते हो, ठीक है। किसी को कोई डाउट नहीं। सभी साथी फटाफट वीडियो को लाइक कर दें दबा के, ठीक है। आपकी मांग पर ही ये वीडियो ला रहा हूं कि आपकी प्रॉब्लम्स को मैं हल कर सकूं एज अ डाउट, ठीक है। तो ये सीरीज चलती रहे, इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा अपनी बात बताएं कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, और लाइक जो शेयर ये आपकी जिम्मेदारी। चलो दूसरा नंबर सवाल, सेकेंड नंबर, बहुत ही छोटी छोटी नंबर्स मैं लूंगा, ठीक है, जिससे उनको आप समझ पाओ। जैसे ये हो गया वह यहां पर ट्वेल्व अपान आठ, इसका क्या करना है भैया, LCM। अभी जस्ट आप सीखे हो कि आपको जो भी चाहिए, अगर LCM चाहिए तो आप अंश का LCM करोगे। अंश को इंग्लिश में बोलते हैं न्यूमरेटर, ठीक है। तो बच्चा ये चीज समझ लो, जैसे ये है ना, इसमें ये क्या है, न्यूमरेटर है, और ये डेनोमिनेटर है, क्या है? डेनोमिनेटर, क्योंकि हमारे जो हिंदी वाले बच्चे नहीं हैं उनको थोड़ा दिक्कत होती मेरी भाषा से ना, तो ये जान लो न्यूमरेटर ये डेनोमिनेटर, ठीक है। If you want find LCM then क्या करोगे, न्यूमरेटर का LCM फाइंड करोगे, फिर डेनोमिनेटर का एचसीएफ, बस खत्म। चलो तो क्या करोगे भैया, हल कर लो, लिखो LCM OF न्यूमरेटर, आपकी इंग्लिश में कर देता हूं, पिछला हिंदी में लिखा था, एचसीएफ ऑफ डेनोमिनेटर, हिंदी वाले लिख लो अंशों का LCM, नीचे लिखो हरों का एचसीएफ, बस खत्म, ठीक है। तो इसमें चौदह व बारह का हमें निकालना है LCM, LCM चौदह व बारह का, कोई ऐसी संख्या जो चौदह से भी कट जाए बारह से भी कट जाए। अ, मुझे लगता है कोई लंबा खिंच जाएगा का ये, थोड़ा छोटी कर दूं नंबर क्या, हाँ एक काम करो, <clears throat> हमें बनाना है इसको आसान से आसान, निकलने को निकल जाएगा लेकिन क्या ही मतलब है, इसको कर लो अट्ठाईस, आप देखो पल भर में निकल जाएगा। इन दोनों का LCM क्या होगा जानते हो, अट्ठाईस होगा। अट्ठाईस एक ऐसी संख्या है जो अट्ठाईस से भी कट जाएगी, चौदह से भी कट जाएगी, और वही संख्या LCM होती है जो दी गई सभी संख्याओं से पूर्णतः डिवाइड हो। एक और भी तरीका इसमें शॉर्टकट है कि अगर कोई संख्या आपस में ऐसी दी गई है जो एक दूसरे का मतलब गुणज के रूप में है, यानी छोटी सभी संख्याओं से बड़की सारी संख्याएं जो है मतलब सबसे बड़ी वाली वो पूर्णतः डिवाइड है, तो सबसे बड़ी संख्या LCM होती है। तो इसमें चौदह व अट्ठाईस का LCM कितना होगा बच्चा, अट्ठाईस होगा। दस व आठ का एचसीएफ क्या होगा, HCF means highest common factor, बड़े से बड़ी गिनती जो इन दोनों को फुली डिवाइड कर सके, पूर्णतः विभाजित कर सके, तो दो ही होगा, दो के अलावा कुछ नहीं होगा। तो कितना होगा, दो, बस खत्म। क्या आएगा, फोर्टीन, चौदह। कोई किसी को डाउट नहीं, बता दो, कोई डाउट हो तो मुझे बताओ, नहीं ना, बढ़िया सब चले, ठीक है। तीसरा थर्ड नंबर पे आ जाओ, क्या करना है, एक और करवा दूं, ठीक है, अभी तो पांच ही सात मिनट हुआ है। लिखो आ, तीन बटा पांच व चलो सात बटा नौ का LCM, ओनली LCM ही होगा इसमें। अब मुझे बताओ कौन सा होगा इसमें, ऑप्शन बता दो। चलो पहला पांच बटा सात होगा, दूसरा इक्कीस होगा, तीसरा इक्कीस बटा पैंतालीस होगा, और एक ऑप्शन और है नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। बता भैया, three A three B three C three D क्या कह रहे हो? कोशिश करो हर कोई, ठीक है। देखो छोटा वीडियो आता है लोग अवॉइड करते हैं, भाई साहब सीखना है ना आपको, सीखो प्यार से, क्लास देखो, ठीक है, क्लास में फोकस करो बस। चलो कैसे करोगे? LCM ऑफ न्यूमरेटर, तीन व सात का क्या करोगे? LCM, ठीक है, तीन व सात का LCM और पांच व नौ का एचसीएफ। देखो पीछे वाला अगर आपने देखा है वीडियो जो अभी पढ़ाया हूं तो आपको बातें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। न्यूमरेटर यानी अंश का, दोनों भिन्नों के अंशों का क्या करोगे? LCM ले लोगे और हरों का एचसीएफ, बस यही सूत्र है। तो तीन व सात का LCM इक्कीस और ये पांच नौ पैंतालीस, नहीं गलत, एचसीएफ निकालना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। दोनों संख्याओं में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है वन को छोड़कर, तो इसमें सिर्फ वन ही होगा कॉमन एफ, बस फाइनल में कितना आएगा? Twenty one. तो उम्मीद है कि आपको बातें समझ में आई। वीडियो बहुत बड़ा नहीं करूंगा मैं, दस मिनट के अंदर ही होना चाहिए। कुछ भी पूछना है तो कमेंट करो फटाफट, बताओ। सभी को समझ में आया पक्का? चलो आ गया तो चार नंबर लिखो, नौ बटा छः व सात बटा पाँच का LCM, हाँ, पाँच बारह बटा सत्ताईस व अठारह बटा सोलह का LCM. छठवां लिखो, उनतीस बटा बयालीस व अड़तीस बटा छत्तीस। सतवां लिखो, ग्यारह बटा तेईस व चौदह बटा बीस। इन सब का आप लोग LCM निकालोगे, होमवर्क है, और कमेंट करके मुझे बताओगे, ठीक है। तो ये वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट में जरूर बताना कि अगला टॉपिक क्या होना चाहिए, किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो। इसको पूछा था विकास जी ने, श्वेता कुमारी, मंगल सिंह और कौन था, पूनम शुक्ला, अमित अग्रवाल, शोभित, प्राची द्विवेदी, संजू कुमारी, अमित सेकंड है ये, आशीष विश्वकर्मा, और भी बहुत से बच्चों ने कमेंट किया था। ये टॉप नाम है, ठीक है। Thank you.